मैं हूँ राहूल कमुल आज हम हैं कुम नगरी इलहाबद में और हमारे साथ हैं विश्व हिंदू परिशत के अध्यक्ष डॉक्तर प्रवीन तोगडिया जो इस हफते सुर्ख्यों में रहे हैं अल्पसंक्यों को खिलाफ लोगों को उपसाने वाले एक बयान को लेकर डॉक् माचित करने यह वोकर में मेरी जनसभा थी 40-50,000 लोग थे यह जनसभा में एक घंटे के भाशन में मैंने माग की कि यह देश में माइनुर्टी डेवलोपेंट कॉर्परसन है बहुसंक्यों के हिंदों के बेटों को रोजगर की विवस्ता क्यों नहीं यह देश में एक लग प्रसिब्दी हिंदू को क्यों नहीं तो मैंने माग की कि यह देश के हिंदू को चाहिए रुजगरी शिक्षा स्वास्त सुरक्षा और राममंदीर और मैंने यह माग की उनके साथ मैंने भारत की इतिहास की कुछ घटनाओं का वर्णन किया परन्तु यह देश के करोड़ो केस नहीं बनता था परन्तु वह पुर्व मुख्यमंत्य सब्सक्राइब की कॉंस्ट्टियोंसी है और यह देश का हिंदू अपने अधिकारों की माग न करे इसलिए हिंदू के आवाज दबाने के लिए कि अब आज तक डॉक्र तोगडिया बोलता था अब करोरों हिंदू वह लेगा कि हमें चाहिए रोजगार हमें चाहिए चिक्षा हमें चाहिए राममंदिर और हिंदों की आवाज को दबा नहीं सकता है और यदी दबाने का प्रयास किया तो डॉक्टर तोगडिया अकेला बोखर नहीं जाएगा उनके साथ लाखों हिंदू कुछ करेंगे और उनके माथे की कैप पर होगा तीशर्ण पर होगा जंडें पर लोगा कि मैं हिंदू हूँ तुम हिंदू हो और यह दॉक्टर तोगडिया की आवाज यह देशकρι हिंदो की आवाज वने किبने की नाम नहीं अप बात करता हूव कोई अपने चेहरे पर चिफका देते तो मैं क्या करूँ इस तरह से देश की एक समुदाई के लोगों की तुलना किसी जानवर से करना मैंने कि यह ठीक है किसी व्यक्ति का नाम नहीं लिया है आपका संकेर तो साफ है कि आवाज उठाने का प्रयास किया और यह देश में की बेटी का प्रधाब घटना होगी यह देश में हिंदों की आवाज दबाई जाती है और इस तरह दोगरिया करता कि हिंदों को रोजगार चाहिए शिच्छा चाहिए स्वास चाहिए राम मंदिर चाहिए तो उनको जैल के सलाके के पीछे बंदबुद करने का सड़ेंतर क की खचँ लोगे अधिकार की मृभढबन पुरके दंगों का दिक्र करते थी आपने मुरादवास की आपने मेरच की आपने कहा कि वहां पर हमने लाशे बहादी इस तरहां से विगयारा कि हमने कहा है और लाशे नहीं कहा है किसी कि नौँआख़ी चर्चा करना बारतनी वाजन की चर्चा करना कि इसकि लीम की बात करना गुना है और हिंदों को अधिकार मिले रोजगार मिले यह यदि वह कर दंडित करने है सुदूर कंवरे जानवरों से तुलना करना ठीक है हमने किसी का नाम नहीं लिया है कि मैंने सौक करोड हिंदू के अधिकार की मात की है उनकी रोजगार शिक्षा की मात की है यह देश में हिंदू को अपमान किया जाता है मुसल्मान के बच्चों को सिक्षा उत्तर देश में मुसल्मानों की बेटियों को 30,000 हिंदू की बेटियों को क्यों नहीं बंगाल में मुल्ला मल्यों को 5,000 हिंदू को किसान को क्यों नहीं यह देश में हिंदू का व्यपार खत पर गलत केस किया गया है आप लोगों को लेकिन उक्साते हैं जिस तरीके से ओवेसी ने हाइदरबाद में लोगों को उक्साने का काम किया है एक गंटे के प्रवचन में और यह अकांक्षा सुनने के लिए 50,000 लोग थे असोग चोवान की तो वो हिल गया कि 50,000 लोग एक एसम्बली में आये तो हमारा क्या होगा और मुझे बताओ यह देश में क्या हिंदों का न्याई नहीं हो रहा है अब बताओ अकले से यादव अकले मुसलमानों की बेटियों को 30,000 दे रहा है गलत है या नहीं ओभी सिकी नौकरिया चिनकर मु देश होगा, लेकर रहेंगे, शिक्षान लेकर रहेंगे, लियापार की चिंता अक्यज इंप्र और वाँ, लूब ईतफासिलताव आप मुझे बताओ इंकंट्राकी ERIC होती है किसी मुमान के बाद देखि एक लाखों बच्चों के अपरण होगा इंपर्ण भी हिंदू के नौकरिया भी हिंदू की चिन लेने की और डॉक्टर तोगडिया कहता है लोग तांत्रिक विपत्तती से एक उकर उनका उतर दो अपना धिकार मागो उनको जैल के सला से बंद कर दिया जाता है आज तक डॉक्टर तोगडिया बोलता था अब देश का करोर हिंदू बोलेगा आपको नहीं लगता कि कानून को कारवाई करने की जरूरत है सरकार को एक संदेश देनी की ज़रत है कि इस तरहां के बयान वो इस समुदाई से आए या उस समुदाई से यह किसी भी तोड़ से सिवाजी और अवरंग्यव की तुल्ला करने लिख ले हो जो पतले आम की बात कर रहा है पंदर मिड़ को पुलिस हटा दो हिंदू को साफ करने की दात उनकी जगए हिंदू का रोजगार मागने वाला हिंदू के लिए राम मंदिर मागने वाला को करा जान में ठाइबल हिं कि तुल्ला करके खड़े लाते लगता कि आपका दिमाग बिगड़ गया है आपको नहीं लगता कि देश में इस वक्त जरूरत है कास की सब जगहा जरूरत है विकास की किस तरीके से देश को आगे बढ़ाया जा सके अब तो बीजेपी भी उतनी राम मंदिर की बात नहीं क छुन रहा है और मेरे बाषर नहीं दिया हिंदुस्तान में आज तक 50,000 साटरों को हमारे होस्टल में रहकर हमने सिख्षा दी है आज भी ट्राइबल के एक लाख बच्चों को मिस्व को सिख्षा दे रहे हैं आज भी ट्राइबल में पच्चीस लाख से बच्चों को 25,000 ग कि आपको नहीं दिखाई देगा क्योंकि आपने सेक्रिलर चस्वे से आखें बंद कर लिए आपको आपने आखें फोल दे होगी आपने इतना वड़ा धर्म संसत किया यहां पे उसमें कई साधू संत आए लेकिन लगता है कि बारा साल में एक ही बार यह मांग उठती है उसके सब्क्राइस के बार यहां मंदिर का नहीं है जम्हुरा का है मेरे संपती सिरक्षित नहीं रहेगी थे सूरक्ष्षित सम्पती नहीं रहेगी मेरी बेटी सुरक्षित नहीं पर नहीं है यह हमारी संपति की रक्षा हमारे गाउं की रक्षा हमारे व्यापार नौकरी की रक्षा है यद्या में राम मंदिर बनेगा आपका गाउं में आपका घर सुरक्षित हो ज जाएगा आपकी नौकरी सुरक्षित हो जाएगी आपका धर्वसुरक्षित हो जाएगा कि तुल्ला हो रही आपको मोधी से इतना परहिश्क है मुझे यह बताओ आज से लेकर पूरुव में 30-40 साल में विश्व हिंदू परिशद ने किसी व्यक्ति या दल को वाट देने का कहा है तो एक उधान मुझे बताओ इस बार तो हो रहा है नंबर वन इस बार तो हो रहा ह किसी व्यक्ति या दल के समर्थन में प्रस्ताव पारित किया तो बताओ में प्रस्ताव की बात कर रहा हूं वहां मेरे भाई 10,000 साधू संत थे 10,000 में आपको दो के नाम दिखाई देते 10,000 नहीं दिखाई देते थे इसले व्यक्ति से पक्ष बढ़ा है पक्ष से विचार बढ़ा है विश्व हिंदू परिशद कहती है कि जो व्यक्ति कहेगा सब्स्वत में कानून बनाकर राम मंद वाड दे हमने एक्स को रचने का कभी नहीं कहा है नहीं कहेंगे आगे भी नहीं कहेंगे विश्व हिंदू परिस परिस्द की जो प्रस्ताव है वह जनता तक लाज़ सब्सक्राइब हो हमारे यहां किसी स्तर पर दूसरा भारती जनता पार्टी को करना है विश्व हिंदु परिशत को हमें पूछाएगा सारजिक बताने की जरुत नहीं है भारती जनता पार्टी का लीडर कौन होगा निर्णाइ भारती जनता पार्टी की निस्टल एक्जिक्यूटी करेगी यह डॉक्टर प्रविंट तोगरिया नहीं करेगा आज तक हमारी परंपरा किसी व्यक्ति पक्ष को मदद करने का नाम देने की नहीं है हम सिद्धांद के आधार पर हिंदुत्व का जागरन करते हैं वह व्यक्ति हिंदों कि अपने और मोधी दोस्ती थी बीटे सालों कि नहीं है किस्टा के हम दुन की निया रहें पूरा और राच्टर तो बढ़िया केप्चर करेंगा दूसरा चरका आप देखते रहा जाओगे आप प्रश्वास करता है उनके पीछे हमारा चेहरा है नेताओ को कहो बताए कि हिंदु राष्ट पर मेरा विश्वास है अखड़ भारत पर वेरा विश्वास है और संसद में कानून बनाकर राम मंदिर बनाएंगे प्रत्यक लीडर के पीछे मेरा चेहरा है नहीं मोदी एमडवाद से निकल कर दिल्ली आना चाहते हैं उसके लिए जरूरी है कि हिंदु तो करास्ते से हट के थोड़ा एक बीच का रास्ता पकड़े ताकि उनको बाकी जुकाया जा सकता है यह देश के सौक करोड़ हिंदों को मुगलों को जुकाया तो देश की राजनीती को विजपा देगा आपके हिसाब से नरेंदर मोदी अच्छा पीम बन सकता है कि ने मैं अच्छा पीम या बुरा प्रेम का भीप्राई देने के लिए नहीं मैं विश्वंदू परिसेत की पॉलिसी व्यक्त करने के लिए हूँ विश्वंदू परिसेत की पॉलिसी है जिनका हिंदू राश राम मंदिर तीन सो सिपर पर सरद्दा है वह अच्छा पीम बनेगा इसलिए जो बनना चाहता है उनको कहो कि आपके आज तक पर हेड्लाइन पर गोशना करें हिंदु राष्ट पर मेरी सरद्दा है अख़ण भार पर सरद्दा है अपना आप हिंदु जनता का समर्थन मिल जाए है इस सरहां का समर्थन नरेंदर मोधी को मिल रहा है उसको देखत है हो जो सादु के रास्ते पर निकलता है आप समर्थन की चिंटा नहीं करता है इसलिए चाहे तो सर क्रक्ठा देता है शाहे तो जैलने जाता है चाहे तो कवल से भी जाता अच्छा यह बताएए कि आपको लगता है कि बीजए पर की दुबारा सरकार बंढ रही है वह हिंदू पॉलिटी खड़ी करेंगे जो सौ करोड हिंदू को रोजगार सिक्षा सुरक्षा और राम मंदिर दिलाएगी और अक्यला भाज़पा नहीं देश के सभी दोलों को हिंदुस्तों के रास्ते पर लाने के लिए अपने अपनी बात रखी डॉक्टर तोगडिया देश के लोगों को तैय करना है कि वह आपके साथ हैं आपके खिलाफ आपने हमें वक्त दिया इसके लिए बहुत बहुत शुक्तिया